Welcome back to my channel. नमस्कार दोस्तों, Andy Classes में आपका फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, चलिए शुरुआत कर लेते हैं जनरल स्टडीज़ के Questions की। निम्न में से किसने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था? किसने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था? काफ़ी फेमस नारा है इंकलाब जिंदाबाद का, जो कि हमारी आज़ादी मिलने से पहले दिया गया था। तो आपको बताना है इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था। तो इंकलाब जिंदाबाद का नारा हसरत मोहनी ने दिया था। प्रसिद्ध कोहिनूर हीरे की प्राप्ति किन खानों से हुई थी? प्रसिद्ध कोहिनूर हीरे की प्राप्ति किन खानों से हुई थी? तो गोलकुंडा खानों से कोहिनूर हीरे की प्राप्ति हुई थी। निम्नलिखित में से किसे भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में जाना जाता है? Who among the following is known as the grand old man of India? Bharat के किस आदमी को ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप के नाम से जाना जाता है? तो वो हैं दादा भाई नौरोजी, जिनको ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में जाना जाता है। मोहम्मद गोरी ने भारत पर सबसे पहले आक्रमण कहाँ किया था? Where did Mohammad Ghori first attack in India? तो भारत में मोहम्मद गोरी ने सबसे पहले आक्रमण कहाँ किया था? तो उन्होंने जो है मुल्तान में किया था। मोहम्मद गोरी ने पहला आक्रमण भारत में। कौन से आंदोलन के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी? कौन से आंदोलन के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी? तो बारदोली किसान आंदोलन के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्त किया गया भारत का सर्वप्रथम गवर्नर कौन था? ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्त किया गया भारत का सर्वप्रथम गवर्नर कौन था? Lord Clive East India Company द्वारा नियुक्त किया गया भारत का सर्वप्रथम गवर्नर था। गांधी जी ने दांडी मार्च किस कानून के विरोध में निकाला था? गांधी जी ने दांडी मार्च किस कानून के विरोध में निकाला था? नमक कानून के विरोध में गांधी जी ने दांडी मार्च निकाला था। इनमें से कौन सा योद्धा पानीपत की दूसरी लड़ाई से संबंधित नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सा योद्धा है जो कि पानीपत की दूसरी लड़ाई से संबंधित नहीं है। तो बैरम खां जो है वो पानीपत की दूसरी लड़ाई से संबंधित नहीं है। निम्न में से कौन सा नेता जिसने भारत में श्रमिक आंदोलन को संगठित किया? वो कौन सा नेता था जिसने भारत में श्रमिक आंदोलन को संगठित किया था? बीपी वाडिया थे जिन्होंने भारत में श्रमिक आंदोलन को संगठित किया था। निम्नलिखित में से कौन सी आत्मकथा नहीं है? चार जो है ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, तो आपको बताना है इनमें से कौन सी जो है वो आत्मकथा मतलब कि ऑटोबायोग्राफी नहीं है। तो तुजुक ए बाबरी जो है वो आत्मकथा नहीं है। तुजुक ए बाबरी या फिर बाबरनामा जिसको कहा जाता है, भारत में मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर की आत्मलिखित जीवनी है, जिसको बाबर ने तुर्की भाषा में इसकी रचना की गई थी। बाद, बाद में बाबर के पोते अकबर ने पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में अब्दुर रहीम खान खाना द्वारा तुजुक ए बाबरी का फारसी में अनुवाद कराया था। तो तुजुक ए बाबरी जो है वो बाबर की आत्मकथा है। किसने चौसा की लड़ाई पंद्रह में हुमायूं को पराजित किया था? किसने चौसा की लड़ाई जो कि पंद्रह में लड़ी गई थी में हुमायूं को हराया था? तो शेरशाह ने हराया था चौसा की लड़ाई में हुमायूं को। और इसी युद्ध में जीतने के बाद जिसका नाम पहले शेर खान था, उसने अपने नाम को, अपने आप को जो है शेरशाह के नाम से उप शेरशाह के नाम से सुसज्जित किया था। तो इस लड़ाई से, चौसा की लड़ाई से पहले शेर खान नाम था, बाद में शेरशाह पड़ा। निम्न में से मुमताज महल का असली नाम क्या था? तो मुमताज महल का असली नाम क्या था? तो मुमताज महल का असली नाम अर्जुमंद बानो बेगम था। तो किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर पुनः लगाया? किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर पुनः लगाया? तो जजिया नामक कर जो है वो औरंगजेब ने दोबारा लगाया। सोलह सौ उनासी ईस्वी में उन्होंने ये दोबारा से लगाया था। जजिया कर को समाप्त करने वाला पहला मुगल शासक जो है अकबर था, जिसने समाप्त किया था। और अंत में 1720 ईस्वी में मोहम्मद शाह रंगीला ने जयसिंह के अनुरोध पर जजिया कर को सदा के लिए समाप्त कर दिया था। तो सबसे पहले समाप्त किया था पहले अकबर ने, लेकिन उसके बाद औरंगजेब ने दोबारा से लगाया सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में। उसके बाद सदा के लिए 1720 ईस्वी में मोहम्मद शाह रंगीला ने समाप्त किया था। निम्न में से प्रथम भारतीय सेनाध्यक्ष कौन थे? पहले भारतीय सेनाध्यक्ष कौन थे? तो जनरल के एम करियप्पा, कोडनान मडप्पा करियप्पा जो है भारतीय सेनाध्यक्ष थे, पहले पहले भारतीय सेनाध्यक्ष थे। पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ उनचास में उन्होंने उन्हें जो है सेना प्रमुख नियुक्त किया गया था। उसी की वजह से पंद्रह जनवरी को सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। करियप्पा जो है राजपूत रेजिमेंट से संबंधित थे। भारतीय सुधार संघ the Indian reform association की स्थापना 1870 में किसने की? भारतीय सुधार संघ की जो स्थापना है वो केशव चंद्र सेन ने की थी 1870 में। गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया? गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने बुलंद दरवाजा का निर्माण कराया था। पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में अकबर ने गुजरात को जीता था। सुल्तान मुजफ्फर तृतीय को हराकर बुलंद दरवाजा गुजरात विजय की यादगार में बनाया था अकबर ने। बंगाल के किस गवर्नर जनरल के काल में पिट्स इंडिया एक्ट पारित किया गया था? तो बंगाल के वारेन हेस्टिंग गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पिट्स इंडिया एक्ट पारित किया गया था। इसके तहत सत्रह सौ चौरासी में ब्रिटिश सरकार द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन को ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण में लाने के लिए संसद में पेश किया था। जब सिंध का विलय हुआ उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? जब सिंध का विलय हुआ उस समय जो है लॉर्ड एलनबरो भारत का गवर्नर जनरल था। करेंगे या मरेंगे गांधी जी ने राष्ट्र को यह मंत्र किस आंदोलन में दिया था? करेंगे या मरेंगे गांधी जी ने राष्ट्र को यह मंत्र किस आंदोलन में दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन में करेंगे या मरेंगे जो है गांधी ने मंत्र दिया था। किस लड़ाई ने भारत में मुगल शासन की नींव रखी? कौन सी वो लड़ाई है जिसके बाद भारत में मुगल शासन की नींव रखी गई? तो वो थी पानीपत की पहली लड़ाई। हड़प्पा किस नदी के तट पर स्थित है? हड़प्पा जो है वो रावी नदी के तट पर स्थित है। निम्न में से अल्फांसो आम का घर कौन सा है? अल्फांसो आम का घर जो है वो है रत्नागिरी। नमक कानून के उल्लंघन के साथ ही गांधी जी ने एक आंदोलन की शुरुआत की थी, उसे क्या कहा गया? तो नमक कानून के उल्लंघन के साथ ही गांधी जी ने जो है वो नागरिक अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी। तो ये सभी फ्रेंड्स, ये सभी वीडियोज, इसके अलावा और भी बहुत सारी वीडियोज मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अगर आप चाहें तो वीडियोज़ देख सकते हैं। अगर अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching. बने रहिए मेरे साथ, ऐसे ही वीडियोज आती रहेंगी।